तो दोस्तों ये मेरा देसी गुढ़हल का पौदा है जिसमें आप देख रहे हैं धेर सारे फूल और नई नई कलियां लगी हुई हैं जो की फ्लॉर्स में बहुत ही जल बदलने वाली हैं तो इस प्रकार देर सारे फूल कैसे मिलते हैं क्या कमपोस्टिंग करनी है तो मैं बताओं आपको कि इसकी मैंने करीब एक देड़ महीने पहले हाड़ प्रूनिंग की थी जिससे की नई नई सूट्स निकली हैं और सभी सूट्स में देर सारी कलियां आपको दिखाई दे रही इसमें कुछ भी एक्स्टा हमने एड़ नहीं किया है सिर्फ कमपोस्ट और नॉर्मल मिट्टी गड़न स्वयल और उसमें हमने इस पौधे को लगा रखा है बस आपको कमपोस्टिंग करनी है जो कि फ्लॉरिंग सीजन है गुडल का तो इसमें हम महीने में एक बार गोवर क में गुडल का पौधा लगा सकते हैं और धेर सारे फ्लॉर्स ले सकते हैं यह सर्दियों के स्टार्टिंग तक बहुत अच्छे से फ्लॉरिंग करता है और फूलों से हमेशा भरा रहता है तो ऐसी वीडियो को पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब कर लें बेल आकन को प्र